Hello friends, ice fantasy के पार्ट टू में आपका स्वागत है। और अगर इसके पहले आपने इसका पार्ट वन नहीं देखा है तो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो कासू पहचान ही जाता है कि सी उसका भाई है, क्योंकि सी ने उसके पास क्लू छोड़ा हुआ था और आखिरकार दोनों भाइयों का मिलन होता है। फिर आगे कासू लिलियो, लूना और होंगताओ के साथ रैट मॉन्स्टर की तलाश में निकल जाता है। तो वो सब कुछ खतरों का सामना करने के बाद रैट मॉन्स्टर तक पहुंच जाते हैं और वहां पर उन्हें पता चलता है कि हीलर ट्राइब के लीडर ने तो उनको मामू बना दिया। मतलब वो आइस क्रिस्टल लीफ तो कभी रैट मॉन्स्टर के पास था ही नहीं, वो तो शुरू से ही वही ट्राइब लीडर के पास ही था। तो इधर ट्राइब लीडर अपनी होने वाली बहू को मारने जाता है, लेकिन सी सही टाइम पर उसे बचा लेता है। और फिर कासू भी अपनी टीम के साथ सही टाइम पर पहुंच जाता है और उसके बाद हमें पता चलता है हीलर ट्राइब लीडर उसी रहस्यमयी काले धुएं के वश में था और उसी वजह से वो उन्हें आइस क्रिस्टल लीफ देने से इनकार कर रहा था। तो कासू को वो आइस क्रिस्टल लीफ फाइनली मिल जाता है। तो उस आइस क्रिस्टल लीफ का इस्तेमाल करके लूना की बहन भी पूरी तरीके से ठीक हो जाती है। और उसके बाद चूंकि वो जानती ही है कि हुआनताओ उससे शादी नहीं करना चाहता है तो वो अपना एंगेजमेंट भी ब्रेक कर लेती है। कासू लिलियो के साथ कुछ हैप्पी टाइम मोमेंट स्पेंड करता है इंसानों की तरह और वो उसके साथ पतंग उड़ाता है। तो सी को यांदा से एंटीडोट की जरूरत रहती है, इसलिए फिर सी को यांदा के पास जाना पड़ता है और कासू सी को आइस क्रिस्टल लीफ भी दे देता है ताकि जब सी यांदा को वो आइस क्रिस्टल लीफ दे तो यांदा उसके बदले में उसे वो एंटीडोट दे दे। वेल यांडा उस आइस क्रिस्टल लीफ को देखकर खुश हो जाती है और उसे एंटीडोट भी देती है, लेकिन वो एंटीडोट केवल दस दिनों तक के लिए होता है। तो कासू लिलियो के साथ ड्रीम ट्राइब में पहुंचता है। उधर से यांदा भी सी के साथ वहीं पर पहुंचती है। वहां पर उनको पता चलता है कि ड्रीम लॉर्ड सिंगजियो, जिनके पास दूसरा आइस क्रिस्टल लीफ है, वो अपनी छोटी बहन जिंगुई के मरने के बाद बहुत दुखी हो गए थे और उसके बाद वो एक ड्रीम में ही खोए हुए हैं जिसमें वो अपनी छोटी बहन को देखते हैं। तो अब उन्हें अगर आइस क्रिस्टल लीफ चाहिए तो उन्हें ड्रीम लॉर्ड को ड्रीम से जगाना होगा। बस फिर क्या था, उसके बाद बाकी सब भी नींद में चले जाते हैं ताकि वो ड्रीम लॉर्ड के सपने में जाकर उन्हें जगा सके। वेल हकीकत की कहानी तो कुछ और ही थी। ड्रीम लॉर्ड कभी सपने में खोया ही नहीं था और इनके सपने में जाते ही वो जाग जाता है। तो दरअसल ड्रीम लॉर्ड ने पहले ही फायर किंग के साथ डील कर ली थी कि वो कासू को उसके हवाले कर देगा। तो ड्रीम लॉर्ड कासू को एक बहुत ही हैप्पी ड्रीम में फंसा दिया रहता है, जिसके हिसाब से कासू अपने राज्य में वापस आ गया है और सब कुछ ठीक हो गया है और लिलियो से उसकी मैरिज हो गई है और वो दोनों बहुत ही खुश हैं। तो लिलियो और सी दोनों ही जब ड्रीम में मर जाते हैं तो वो ड्रीम से बाहर आ जाते हैं, यानी कि उनकी नींद खुल जाती है और उन्हें ड्रीम लॉर्ड के षड्यंत्र के बारे में पता चल जाता है। तो फ्रेंड्स, ड्रीम लॉर्ड भी कोई बुरा आदमी नहीं होता है। दरअसल ये उसकी मजबूरी रहती है क्योंकि फायर किंग उसकी बहन को अपने कब्जे में रखा हुआ था और उसे अपनी बहन को ठीक करने के लिए एक विल्ड लोटस की जरूरत थी और फायर किंग उससे झूठ बोला रहता है कि उसके पास वो चीज है। तो उधर आइस किंगडम में ड्रीम लॉर्ड की बहन कासू की दादी की हेल्प से बच निकलती है और इधर लीलियो कासू के ड्रीम में जाकर उसे सच समझाने की कोशिश करती है कि ये सब हकीकत नहीं है और वो सिर्फ एक सपना देख रहा है। तो उस समय कासू को फायर वालों के हवाले ही किया जा रहा था। तो कासू सही टाइम पर सपने से बाहर आ जाता है और उसके बाद वो लीलियो की भी जान बचा लेता है। इधर ड्रीम लॉर्ड भी अपनी छोटी बहन के पास पहुंच जाता है क्योंकि उसकी छोटी बहन और कासू की दादी दोनों ही आइस किंगडम से भाग चुकी थी। तो उनका सामना होता है फायर किंग से। तो वहाँ पर भी कासू सही टाइम पर पहुंचकर फायर किंग से फाइट करता है, जिसके बाद कासू और ड्रीम लॉर्ड फायर किंग को धमकी देते हैं कि उनकी बेटी यांदा अभी भी अपने सपने में फंसी हुई है और वो जाए अपनी बेटी को बचाए। जिसके बाद फायर किंग को वहाँ से जाना पड़ जाता है। तो वो आइस क्रिस्टल लीफ एक्चुअली में ड्रीम लॉर्ड की छोटी बहन के हाथ में ही रहता है। फिर आगे ड्रीम लॉर्ड को ऐसा लगता है कि उसकी छोटी बहन की डेथ हो जाएगी, लेकिन अपने बर्थडे के दूसरे दिन भी उसकी छोटी बहन बिल्कुल सही सलामत रहती है। तो कासू से ड्रीम लॉर्ड सॉरी भी कह चुके रहते हैं और उनकी दोस्ती भी हो जाती है। फिर कासू लिलियो और सी के साथ वहाँ से बाहर निकलता है। फिर आगे वो सब रास्ते में ठहरे रहते हैं, जहाँ कासू और लिलियो का एक बार फिर से थोड़ा रोमांटिक और हैप्पी मोमेंट रहता है। लेकिन बेचारा सी परेशान रहता है उसी हार्ट पॉइजन की वजह से। तो आगे कासू एक बार फिर से सी को उन्हीं फायर ट्राइब वालों के पास छोड़ देता है ताकि उसके भाई को यांदा से एंटीडोट मिल सके। तो सी जब होश में आता है तो वो अपने आप को फायर वालों के पास पाता है, जहाँ पर फायर प्रिंस उसके ऊपर डाउट करता है। उसे ऐसा लगता है कि सी कासू का स्पाई हो सकता है, क्योंकि आखिर कासू ने सी की जान क्यों बख्श दी। वेल फायर प्रिंस तो अपनी बहन को भी बुली करने से बाज नहीं आता है। वो यांदा को हमेशा नीचा दिखाता है और यांदा ये प्रूफ करना चाहती है कि लड़कियां किसी भी मामले में कम नहीं होती हैं लड़कों से, और वो पहली फायर क्वीन बनना चाहती है। तो कासू और लिलियो स्पिरिट ट्राइब में पहुंचते हैं, जहां उनकी मुलाकात होती है ईगल फेरी पियांग फेंग से। तो उन्हें पता चलता है कि वहाँ की रानी तो काफी दिनों से लापता है और वहाँ की राजकुमारी चौया भी कुछ दिनों से लापता हो गई हैं। जिसके बाद वो सभी राजकुमारी चौया की तलाश में निकल जाते हैं। इधर यांदा अपने लोगों के साथ बियर ट्राइब में पहुंचती है और वहाँ जाकर उन्हें पता चलता है कि अब वहाँ का राजा कोई और बन चुका है। तो वहाँ का फिलहाल जो राजा रहता है वो एक शर्त रखता है। वो कहता है कि अगर राजकुमारी यांदा उसे शादी करेगी तभी वो उनको आइस क्रिस्टल लीफ देगा। तो ये बात सुनकर यांदा बहुत गुस्सा हो जाती है, लेकिन उसके भाई को तो बस अपने काम से मतलब रहता है। तो फायर प्रिंस कहता है कि ठीक है, वो तैयार है। और जब यांदा इस बात का खिलाफ करती है तो वो देखती है कि न उसका भाई साथ देने वाला है और न ही उसके पिता। तो आगे फायर प्रिंस उसको ये कहता है कि ठीक है, हम एक बैटल करवाते हैं और अगर इस बियर किंग को कोई भी हरा देता है तो फिर यांदा को मैरिज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यांदा इस चीज से बहुत ही दुखी होती है और वो अपना फ्रस्ट्रेशन निकालती है और सी उसको देखता है, फिर कहता है कि तुम्हें इतना गुस्सा होने की क्या जरूरत है, तुम बस उस बियर किंग को मार दो। वेल यांदा को ये आइडिया पसंद तो आता है, लेकिन वो ऐसे ही बियर किंग को नहीं मार सकती। तो वो सी से कहती है कि अगर वो कोई रास्ता निकाल देगा तो वो उसको एंटीडोट दे देगी। खैर नेक्स्ट डे बैटल होता है, लेकिन वो बियर किंग सबको हरा देता है। जिसके बाद यांदा उससे खुद लड़ने जाती है, लेकिन वो उसे भी चीटिंग करके हरा देता है। और उस बियर किंग के जीतने का तो एक ही मतलब था कि अब यांदा को उससे ना चाहते हुए भी मैरिज करनी ही पड़ेगी। लेकिन सी कहता है कि अब वो उस बियर किंग से फाइट करेगा। जिसके बाद सी उससे थोड़ी देर फाइट करता है। तो चूंकि सी अपने किसी भी पावर का इस्तेमाल नहीं करता है तो ऐसा लगता है कि सी हार गया। लेकिन सी के पास तो उसे हराने की तरकीब थी। सी बेल फ्लावर्स बजाने लगता है और उस बेल फ्लावर्स की आवाज को वो बियर किंग और बियर ट्राइब के बाकी लोग बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं और इस तरीके से सी जीत जाता है। तो दरअसल सी को ये तरकीब वहाँ का फॉर्मर किंग बताया हुआ था, जिसे वहाँ का अभी जो किंग बना हुआ था उसने कैद करके रखा हुआ था। तो सी उस फॉर्मर किंग को आजाद करता है और उसके बाद वो उससे वही आइस क्रिस्टल लीफ मांगता है, क्योंकि वो आइस क्रिस्टल लीफ उसी फॉर्मर किंग के पास ही था। तो वो सी को वो आइस क्रिस्टल लीफ देने से मना कर देता है, क्योंकि वो कहता है कि इस पे आइस किंगडम का हक है। तो उसके बाद सी बताता है कि वो आइस प्रिंस है। तो वो कहता है कि ये बात साबित करो। तो सी वहाँ पर आइस मैजिक करने की कोशिश करता है, लेकिन उसके जगह उससे फायर मैजिक हो जाता है। तो सी खुद भी इस बात से हैरान हो जाता है कि वो तो एक आइस प्रिंस है और उससे ये फायर मैजिक कैसे हो गया। तो खैर सी वहाँ से चला जाता है और आगे फायर प्रिंस उसे पकड़ लेता है और उसके बाद वो सी को खूब टॉर्चर करता है। लेकिन फिर आगे यांदा अपने भाई से फाइट करके सी को बचाती है और उसके बाद वो सी को अपनी पावर यूज कर कर ठीक करती है। तो वो फॉर्मर बियर किंग यहाँ जो भी राजा रहता है उससे फाइट करता है और जीतने के बाद एक बार फिर से बियर ट्राइब का राजा बन जाता है। और जब फायर प्रिंस को ये बात पता चलता है तो वो वहाँ से भाग निकलता है। वहीं बियर किंग यांदा को कैद में कर देता है। इधर कासू को स्पिरिट ट्राइब की प्रिंसेस चौया मिल ही जाती है, जो एक मैजिकल म्यूजिक में ट्रैप रहती है। तो कासू प्रिंसेस चौया को उस म्यूजिकल ट्रैप से बाहर निकालता है और उसके बाद आगे वो प्रिंसेस फाइनली होश में आती है। इधर बियर ट्राइब में यांदा से मिलने के लिए सी जाता है और उसके बाद यांदा उसके अंदर से वो हार्ट पॉइजन फ्रूट निकाल देती है और इस तरीके से यांदा सी को फ्री कर देती है। तो सी भी बदले में यांदा को उस कैद से बाहर निकालता है, लेकिन बियर किंग यांदा को वहाँ से जाने नहीं देता है क्योंकि वो तो आइस किंगडम वालों के साथ का होता है। जिसके बाद सी एक बार फिर से अपनी बात प्रूफ करता है कि वो एक आइस प्रिंस है और इस बार वो आइस वाला मैजिक कर लेता है। जिसके बाद बियर किंग आखिरकार उन दोनों को जाने देता है, लेकिन यांदा इस बात से बहुत ज्यादा शॉक्ड हो गई रहती है क्योंकि वो तो सी को अपना दिल दे बैठी रहती है बिना ये जाने कि सी उसका दुश्मन है। और उसके बाद वो सी के ऊपर बहुत गुस्सा होती है और उससे फाइट करने के लिए कहती है, लेकिन सी उससे फाइट नहीं करना चाहता है। इसके बाद वो दोनों अलग अलग रास्ते पे निकल जाते हैं और यांदा अपने टूटे हुए दिल की वजह से काफी दुखी रहती है। तो आगे बियर प्रिंस अपनी फियांसी प्रिंसेस चौया से मिलने जाता है और वो दोनों एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश होते हैं। और उसके बाद वो दोनों ही अपने अपने ट्राइब का आइस क्रिस्टल लीफ कासू को दे देते हैं। तो फ्रेंड्स, सी और कासू एक दूसरे से एक जादुई बांसुरी और उसकी पत्ती को बजाकर एक दूसरे से कांटेक्ट करते हैं। तो सी अपने भाई कासू के पास वापस लौट जाता है और अपने भाई को पूरी तरीके से ठीक देखकर कासू भी खुश होता है। इधर फायर किंग अपने बेटे फायर प्रिंस से मरमेड प्रिंसेस लैंगसेंग की मैरिज कराने के लिए कहता है और वो मरमेड क्वीन से इस बारे में डील कर लेता है। और फायर किंग ये सब एक टीयर ड्रॉप स्टोन लेने के लिए करता है क्योंकि वो केवल मरमेड क्लैन के पास ही होता है। तो मरमेड क्वीन तो फायर किंग के अंडर में ही रहती है, लेकिन प्रिंसेस लैंगसेंग चालाकी से वहां से बच निकलती है। तो मरमेड प्रिंसेस लैंगसेंग कासू की तलाश में मोर्टल वर्ल्ड में आ जाती है और इंसानों के बीच पहुंचने के बाद वो भी इंसानों के लालच का शिकार बन जाती है। एक आदमी ये समझ जाता है कि लैंगसेंग एक मरमेड है और उसके बाद वो लैंगसेंग के भोलेपन का फायदा उठाकर उसको कैद कर लेता है क्योंकि मरमेड के आंसू मोतियों में बदल जाते हैं। तो लैंगसेंग आगे किसी तरीके से वहाँ से बच निकलती है, लेकिन उसे वहाँ पर एक फायर स्नेक काट लेता है। इधर कासू को भी ये बात पता चलती है कि लैंगसेंग भागकर मोर्टल वर्ल्ड में आ गई है और उसके बाद वो सभी उसी की तलाश में निकलते हैं। इधर फायर किंग भी लैंगसेंग की तलाश करवाता है तो सी और यांदा दोनों ही लैंगसेंग तक पहुंच जाते हैं। वहां पर सी और यांदा दोनों ही लैंगसेंग के लिए फाइट करते हैं। वेल एक्चुअली सी तो फाइट करता नहीं है, सारा फाइटिंग तो यांदा ही करती है। लेकिन तभी अचानक लैंगसेंग के दांत वैम्पायर की तरह बदल जाते हैं, वही जो फायर स्नेक काटा रहता है उसके पॉइजन के असर से। तो पहले लैंगसेंग यांदा को काटती है, लेकिन यांदा अपने लेदर ड्रेस की वजह से बच जाती है। उसके बाद लैंगसेंग सी को भी काट लेती है और उसके बाद वो बेहोश हो जाती है। तो लिलियो वहां पर पहुंच जाती है और वो सी और लैंगसेंग को लेकर वहां से निकल जाती है। तो हुआंग तो जो कि हीलर ही है वो लैंगसेंग की जांच करता है और उसे पता चलता है कि लैंगसेंग को एक फायर स्नेक काटा हुआ है। लेकिन यहाँ एक अजीब बात ये रहती है कि लैंगसेंग पहले से ही ठीक हो चुकी रहती है और हुआंग तो बताता है कि उस फायर स्नेक के पॉइजन का असर फायर ब्लड से ही खत्म हो सकता है। तो लैंगसेंग होश में आते ही कासू को गले लगा लेती है खुशी से, क्योंकि वो तो कासू के चक्कर में ही भागी थी। लेकिन कासू तो पहले ही अपना दिल लिलियो को दे चुका है। तो सी उन्हें बताता है कि लैंगसेंग ने उसे और यांदा दोनों को ही काटा था, तो सबको ऐसा लगता है कि यांदा को काटने की वजह से फायर ब्लड से लैंगसेंग ठीक हो गई। लेकिन फ्रेंड्स हकीकत तो हमें पता ही है कि लैंगसेंग तो यांदा को काट ही नहीं पाई थी और उसने सी को काटा था। तो अब सवाल ये उठता है कि क्या सी का ब्लड फायर ब्लड है? तो last ice crystal leaf mermaid clan में रहता है। उसके बाद प्रिंसेस लैंगसेंग कासू और सबको अपने मरमेड क्लैन में ले जाती है ताकि वो अपनी ग्रैंड मदर से उनको आइस क्रिस्टल लीफ दिलवा सके। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वहां पर पहले से ही फायर किंग विराजमान रहता है और वहां पर कासू और फायर किंग के बीच में जबरदस्त फाइटिंग होती है। तो कासू एक काइंड प्रिंस है और अपनी ट्राइब की आखिरी उम्मीद है, लेकिन अभी वो एक स्किल्ड वॉरियर नहीं है। तो इसीलिए फायर किंग उसके ऊपर भारी पड़ता है और उसके बाद वो कासू को वहां से एक ग्लोब ऑफ डिस्पेयर में कैद कर लेता है, जहां कासू की शक्तियां ठीक से काम नहीं करती हैं। फिर वहां पर फायर किंग कासू के सामने ही सारे आइस क्रिस्टल लीफ को डिस्ट्रॉय कर देता है। मतलब कासू ने इतनी मेहनत की उन आइस क्रिस्टल लीव्स को पाने में और फायर किंग ने एक झटके में ही उसके आंखों के सामने ही उन सबको खत्म कर दिया। यही नहीं, फायर किंग उसके बाद कासू की सारी इमोर्टल पावर की शक्तियों को भी खत्म करता है।
इधर सी को भी यह एहसास हो जाता है कि उसका भाई एक बड़े खतरे में है और उसके बाद सी भी वहां पहुंच जाता है जहां उसका भाई रहता है और वो अपने भाई को बचाता है। तो फायर किंग सी से कहता है कि कासू मरा नहीं है, लेकिन हाँ उसकी सारी शक्तियां खत्म हो चुकी हैं और अब कासू यूजलेस हो गया है। तो सी वहां से कासू को लेकर आ जाता है। फिर वांग ताओ उसकी जांच करता है और बताता है कि कासू की हालत बहुत ही नाजुक है। तो वांग तो बताता है कि कासू के इलाज के लिए फिलहाल उसे मरमेड स्केल और ह्यूमन ब्लड की जरूरत है। जिसके बाद दोनों लवर्स यानी कि मरमेड प्रिंसेस लैंग सेंग और लिलियो ऐसा करने के लिए राजी हो जाती हैं और उसके बाद वांग तो कासू का इलाज करता है। तो कासू की जान तो बच जाती है, लेकिन वो अपनी सारी शक्तियां खो बैठा रहता है और कासू को ऐसा लगता है कि अब वो यूजलेस हो गया है। तो लिलियो उसका हौसला बढ़ाने की कोशिश करती है और उसे कंसोल करती है। इधर सारे ट्राइब वालों को पता चल चुका रहता है कि कासू हार गया है और यूजलेस बन गया है और अब फायर किंग की सत्ता हो गई है। इधर कासू सी से भी कहता है कि वो फायर किंग की पहुंच से बहुत दूर चला जाए और वो नहीं चाहता है कि सी को कुछ भी हो। तो सी कासू के सामने ऐसा प्रिटेंड करता है कि ठीक है सी वहां से चला जाएगा, लेकिन सी ट्रिक कर देता है और वो कासू को बेहोश करके लैंगसेंग के केयर में छोड़ देता है। तो सी ड्रीम में जाकर सारे ट्राइब के लीडर से मिलता है और उनसे ये डील करता है कि वो सभी उसका साथ दे फायर किंग को हराने में। तो पहले तो वो सब राजी नहीं होते हैं, लेकिन जब सी एक साथ उन सबसे फाइट करके अपनी पावर को प्रूव करता है तो सभी सी का साथ देने के लिए राजी हो जाते हैं। इधर फायर किंग अपनी एक्स लवर सी की मॉम से पूछता है कि क्या सी उसका बेटा है, क्योंकि ग्लोब ऑफ डिस्पेयर में कोई भी बाहरी इंसान नहीं घुस सकता है जब तक कि उसके अंदर फायर ब्लड न हो। लेकिन सी की मॉम उसका कोई भी सीधा जवाब नहीं देती हैं। इधर कासू होश में आता है। उसके बाद लैंगसेंग अपना लव एक्सप्रेस करती है और बताती है कि वो उससे मैरिज करना चाहती है, लेकिन कासू भी साफ दिल का इंसान रहता है, वो सीधे सीधे बता देता है कि वो किसी और को पसंद करता है और ये बात सुनकर लैंगसेंग दुखी हो जाती है। तो कासू को हुआंगतो से पता चलता है एक मैजिकल हीलर के बारे में जो शायद कासू को उसकी शक्तियां वापस लाने का तरीका बता सकता है। उसके बाद कासू लिलियो के साथ उस मैजिकल हीलर की तलाश में निकल जाता है, लेकिन एक्चुअली में ये सारा प्लान होता है सी का। तो आगे कासू और भी ज्यादा डिप्रेस हो जाता है अपनी पावर न होने की वजह से, क्योंकि कुछ लुटेरे एक लड़की को मॉलेस्ट करते हैं और कासू उसे बचा भी नहीं पाता है। तो फ्रेंड्स, कासू भले ही प्रिंस है लेकिन उसके पास कोई भी फाइटिंग स्किल नहीं है, क्योंकि वो लुटेरे आगे कासू को भी मारने जाते हैं और लिलियो उसकी जान आकर बचाती है। तो मतलब जब कासू के पास पावर नहीं है तो वो इतना यूजलेस है कि वो नॉर्मल लुटेरों से भी फाइटिंग नहीं कर सकता है। मतलब लिलियो भी एक इंसान है लेकिन वो उनसे फाइट कर पाई। तो कासू आगे और भी ज्यादा दुखी होता है, रोता है और लिलियो एक बार फिर से उसे कंसोल करती है। तो यहाँ कासू दुख में डूबा रहता है और वहाँ सी अपना मास्टर प्लान बनाता है। तो सी ये प्लान बनाता है कि लैंगसेंग फायर किंग को पटा ले ताकि फायर किंग लैंगसेंग से मैरिज करे, और लेकिन वो मैरिज सी करेगा और वेडिंग नाइट वाले दिन वो फायर किंग को मार देगा। तो फ्रेंड्स, सी के पास भेष बदलने की भी पावर रहती है, तो वो लैंगसेंग का भेष बना लेगा और उसके बाद फायर किंग को मार डालेगा।
वेल, ये बात इतनी सिंपल भी नहीं रहती है क्योंकि फायर किंग बहुत ज्यादा शक्तिशाली रहता है। और यही नहीं, सी मरमेड क्वीन से भी ये डील किया रहता है कि जो नेक्स्ट आइस किंग रहेगा उसकी शादी लैंगसेंग से होगी और इस तरीके से लैंगसेंग नेक्स्ट आइस क्वीन बन जाएगी। तो आगे सी लैंगसेंग से ट्रेनिंग लेता है ताकि वो लैंगसेंग की तरह बिहेव कर सके और लैंगसेंग भी उसको ट्रेनिंग देने के लिए तैयार हो जाती है और लैंगसेंग ये सब कुछ कासू के लिए करती है ताकि कासू का आइस किंगडम एक बार फिर से रिस्टोर हो जाए और कासू अपने यहाँ का राजा बन जाए। तो यांदा अपने लोगों के साथ कासू को लेने आती है और उसे पता चलता है कि कासू वहाँ नहीं है। तो मरमेड क्वीन ये बहाना बनाती है कि कासू कहीं गया हुआ है, लेकिन वो सही टाइम पर फायर किंग के सामने प्रेजेंट हो जाएगा। तो यांदा सी और लैंगसेंग को एक साथ देखकर जेलस फील करती है और उसे ये अच्छा नहीं लगता है कि सी लैंगसेंग के लिए प्रोटेक्टिव बिहेवियर कर रहा है। तो सी लैंगसेंग और यांदा के साथ आइस किंगडम पहुंचता है और वहां पर वो इतने दिनों बाद अपनी मॉम से मिलता है। तो उसकी मॉम सी को देखकर बहुत ज्यादा इमोशनल होती हैं और खुश होती हैं। तो आगे लैंगसेंग राजा के सामने डांस करती है और राजा उसके डांस से पूरी तरीके से इम्प्रेस हो जाता है और आगे वो लैंगसेंग से मैरिज करना चाहता है। तो इस तरीके से सी का प्लान काफी अच्छा जाता है। वहीं लैंगसेंग फायर किंग से क्लोजनेस की वजह से दुखी रहती है तो सी उसे कासू का रूप लेकर कंसोल करता है। तो सी लैंगसेंग से कहता है कि कासू का ये उसका रूप फेक है क्योंकि वो तो सी है और इसी तरीके से फायर किंग और लैंगसेंग के बीच में भी जो कुछ है वो सब फेक है। इधर कासू लिलियो के साथ उस मैजिकल हीलर तक पहुंच जाता है, लेकिन आगे उसे पता चल जाता है कि वो मैजिकल हीलर दरअसल उसकी दादी ही है और उसे पता चलता है कि ये सब सी का प्लान था कासू को सेफली वहां से हटाने के लिए। जिसके बाद कासू ये डिसाइड करता है कि वो भी जाएगा आइस किंगडम और अपने भाई की हेल्प करेगा फायर किंग से फाइट करने में। इधर सी को पता चलता है कि फायर किंग को हराने के लिए उसे फायर किंग का वीक स्पॉट पता करना होगा। तो सी तो बहुत तेज है और उसके पास इसके लिए भी एक प्लान रहता है। तो चूंकि फायर प्रिंस भी लैंगसेंग से मैरिज करना चाहता है तो आगे लैंगसेंग कहती है कि फायर किंग और फायर प्रिंस दोनों में फाइटिंग हो और जो जीतेगा लैंगसेंग उसी से मैरिज करेगी। तो बाप बेटे में लैंगसेंग से मैरिज करने के लिए फाइटिंग होती है और जाहिर सी बात है फायर किंग ही जीतता है। लेकिन इसी फाइटिंग के दौरान सी ये नोटिस कर लेता है फायर किंग का वीक स्पॉट उसके हथेली में है। तो फाइनली फायर किंग और लैंगसेंग का वेडिंग डे आ ही जाता है और वेडिंग सेलिब्रेशन होता है। इधर सी की मॉम ये समझ जाती है कि सी का प्लान है कासू के लिए फायर किंग से फाइट करने का। वो कहती है कि तुम्हें अपने भाई की हेल्प करने की जरूरत नहीं है और वो उसे वहां से भागने के लिए कहती है। लेकिन सी अपनी मॉम को बेहोश कर देता है और उसके बाद वो वेडिंग नाइट में लैंगसेंग की जगह ले लेता है उसका रूप लेकर। तो आगे सी फायर किंग के सामने नाचना गाना करने के बाद उसके वीक स्पॉट पर हमला कर देता है, ये सोचकर कि अब फायर किंग मारा जाएगा।
लेकिन अनफॉर्चुनेटली फायर किंग बहुत ताकतवर रहता है, वो फायर में बदलने के बाद सी के ऊपर ही कब्जा कर लेता है। वहीं सी का साथ देने के लिए बाकी सारे ट्राइब वाले भी वहां पहुंच गए थे और फाइटिंग कर रहे थे। तो फ्रेंड्स, क्या सी फायर किंग को हरा पाएगा और वो कैसे हरा पाएगा, और कासू जो कि अपनी पावर्स खो चुका है वो अपनी पावर्स को कैसे पाएगा, ये सारी बातें तो आपको इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में ही पता चलेंगी। वेल फ्रेंड्स, सी का प्यार अपने भाई कासू के लिए बेहद है और वो अपने भाई के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। तो फ्रेंड्स, आखिर सी ऐसा क्या करने वाला है ये भी आपको इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में पता चलेगा, तो इसका नेक्स्ट पार्ट देखना मत भूलिएगा। और I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.